एक आदमी हैं जिसके पास सफिशन मनी हैं लेकिन अगर वो फिर भी दुखी है तो पेसे कमाने का क्या मतलब? कोश्चन तो वे लिडे बट अगर ऐसा हमारे साथ हो तो हमें क्या करना चाहिए? नमस्ते दोस्तों गुरु सुर्टी में आपका स्वागात है आज के वीडियो में हम दिमांखु सोल्डिस फरारी बुक के कुछ इंपोर्टेन लेसनस के बारे में बात करेंगे जैसा कि मैंने कहा कि अगर ऐसा हमारे साथ हो तो हमें क्या करना चाहिए? आए समझते हैं जुलियान एक रिच और सक्सेसफुल है रहे उनके पास बहुत सारी प्रोपर्टी और एक फरारी भी है बट वो दिन में 18 घंटे काम करते हैं और उनका काम बहुत स्ट्रेसफुल है इसलिए उनकी अपने घरवालों से बनती नहीं है मीन्स लड़ाई होती रहती है और उनक तुमने और ज़्यादा काम किया तो तुम्हारी डेथ भी हो सकती है हॉस्पिटल से निकलने के बाद वो कहां गए किसी को कुछ पता नहीं चला वो उनके ओफिस में भी नहीं दिखे लेकिन तीन साल बाद वो अचानक अपने कलीग जोन के ओफिस पहुँचे उसे अपनी स परहरी बेंच दी और ट्रेवल करने हिमालाय चला गया विकोज हिमाला में रहने वाली मंक सो सालों से ज़्यादा जी रहे हैं और उनके पास ही रियल नोलेज और विज्टम मिल सकती है मैं वहां जाकर मंक के साथ रहने लगा शुवात में तो उनमें से किसी ने मेरो पर ध् पहलता है उस रेसलर ने एक लंगोट पहनी ही कुछ देर टहलने के बाद उस रेसलर को एक गोल्डन वोच दिखती है वो सोच को उठा के अपने आतों में पहन लेता है वोच पहनते ही वो अचानक नीचे गिरकर बेहोश हो जाता है थोड़े टाइम बात फूलों की खुच स्टोरी में कुछ समझ नहीं आया मंक ने उसे समझाते हुए कहा कि इस स्टोरी में जिंदगी जीने के साथ प्रिंसिपल शुपे हैं फस्ट गार्डन स्टोरी में जो गार्डन था वो सिंबोलाइज करता है हमारे माइंड को फॉर इक्जांपल हम गार्डन में अच्छे सी की तरह बन जाता है बड़ अगर हम अपने माइंड में नेगितिव ठोट्स को रखते हैं तो हम दूख ही रहेंगे और हमारा माइंड डंक्याड बन जाएगा इससे बचने का सबसे बेस्ट तरीका है अपने माइंड की सफाई जिसे आप मेडिटेशन की हेल्फ से कर सकते है Second Lighthouse Lighthouse लाइफ के गोल्स का सिंबल है जैसे Lighthouse ships को सई डरेक्शन दिखाता है कि नरो तक पहूँचने के लिए वैसे ही लाइफ के गोल्स हमेश सई डरेक्शन दिखाते हैं लाइफ को सक्सेस्फुल बनाने के लिए बट कई लोग ऐसे भी होते है जिनने अपनी लाइप के ग गोल होना चाहिए और उससे अचीव करने के लिए हमें continuous efforts लगाना चाहिए अगर आपको गोल के बारे में और भी ज़्यादा नोले चाहिए तो इस पर जल्द ही मैं एक समरी upload करने वाला हूँ सुमो रेसलर सुमो रेसलर continue improvement को symbolize करता है जापान में सुमो रेसलर्स एक philosophy को follow करते हैं जिसका नाम है काईजन काईजन मिन्स आप किसी बहुत चोटी चीज़ पर बहुत ज्यादा focus करते हो रोज और आप continuously धीरे धीरे अपने आपको improve करते रहते हो चोटी चोटी चीज़ों प थी तुम ये करो मुझे भी नहीं पता इसको क्या बोलते है तो शुरुआ तो शुरुआत में इसको क्या होता है बट वो करता रहता है करता रहता है और जब रहता है एक लक्टी की टेवल आपने हाथ से तोडने के बाद तो अगर आप भी continue चोटे चोटे improvement करोगे तो एक इन एक बड़े result को चीव कर लोगे फॉर्थ लंगोट लंगोट self control और discipline को symbolize करती है उतर हमें बताते हैं कि हमें अपनी boundaries set करनी चाहिए It means हमें decide करना चाहिए कि हमेरी limits क्या है For example, sumo wrestler कपड़े नहीं पेंता बट वो फिर भी अपने आपको cover करके रखता है लंगोट से इससे उतर हमें बता रहे हैं कि हमें भी हमारी boundaries decide करनी होगी और यह हमें कोई और नहीं बताएगा फिफ्थ golden watch golden watch symbolize करती है time को हर किसी के पास बराबर और थोड़ा सा ही time है अपनी जिन्दकी जीने के लिए तो अगर आप इसकी importance को नहीं समझोगे तो आप सोते ही रह जाओगे और अपने आप से कहोगे काश में कुछ कर लेता अगर time से समल जाता तो कहीं और होता तो इन सवालों से बचने के लिए जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी अपने time की importance को समझ लो अगर आप अपने time को लेकर बहुत ज़्यादा serious हो तो आई बटन पर क्लिक करके हमारी time management playlist भी देख सकते हो फ्रेगनेंट रोज फ्रेगनेंट रोज social service मिन्स दूसरों की मदद करने को symbolize करता है हम सभी को अपने level पर लोगों की मदद करनी चाहिए कई लोगों को ऐसा लगता है कि बिना पेशो के लोगों की help नहीं की जा सकती बट ऐसा नहीं है अगर आप चाहें तो लोगों की help बिना पेशो के भी कर सकते हैं सेवंथ diamond path diamond path हमारी life की छोटी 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 खुशियों को symbolize करता है means हमें अपने life में होने वाली छोटी छोटी खुशियों को enjoy करना चाहिए बट लोग या तो past को लेकर परिशान रहते हैं या future की जिंता करते रहते हैं जो कि बिल्कुल गलट decision होता है तो यह थे life जिनने के 7 principles I hope guys आपको summary पसंद आई होगी धन्यवाद